हाई फ्रेंड्स अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बल आइकन दबाएं अदूरे के MP Express Way को जबरन खोल कर पीम नरेंद मोदी ने जनता की जंदगी को खत्रे में डाला कॉंग्रेस दिल्दी की सड़कों पे भारी वाहानों को खटा कर प्रदूशन गम करने की उद्देश से बनाए गया के MP Express Way पर 6400 करोन रुप्य का खड़ चाया है राफेल में जनता कब ऐसा लूट प्रचार के लिए इस्तमाल कर रही है मोदी सरकार राहूल गांधी जी हाँ राहूल गांधी का एक बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने साफ कहा है कि राफेल डीर पर छेड़ी जुमानी जंग थमने का नाम नहीं ले रही है उन्होंने ये बात कही है कि राफियल में जनता कब ऐसा लूट कर मोधी अपने प्रचार में से इस्तिमाल कर रही है मिजोरम में चिनावी सबा को संबोधत करते हुए कॉंग्रे सद्धिक शाहुल गानी ने प्यदान मंत्री नरेंद्र मोधी और केन सरकार पर चम कर हमला बोला कॉंग्रेस अधिक राहुल गांदी ने मोजी सरकार के नेतरुत वाली सरकार पर निर्वाचन आयोग और CBI जैस संस्थाओं के कामकाज में हस्त शेप करने का आरोप लगाते वे कहा कि प्रदान मंत्री ने रिलाइंस के अनलम मानी के मदद के लिए करोन रुपए दिये थे उसो मनरेगा योजना के एक साल का खर्च है उसे अपने ही प्रचार में इस्तमाल कर रहे हैं अगली बड़ी खबर राहुल गांदी का मोधी सरकार पर हमला अफसर ठक गए हैं भरोसे तूट गए हैं लोग तंत्र रो रहा है जी यहां CBI में अफसरों की जंग में डियाईटी रंग के मनीश कुमार सिनहा के नए आरोप के बाद राहूल गांदी मोधी सरकार पर हमलवार हो गए हैं। राहूल गांदी ने लिखा कि दिल्ली में चौकीदार ही चोर है, नामक एक क्राइम थिलर चल रहा है। मनमोहन ने कहा राफेल पर जे पीसी के लिए तयार नहीं मोधी सरकार मतलब दाल में काला है। जीहाप पूर प्रधन मंत्री मनमोहन सिंग ने मुद्वार को राफेल डील पर मोधी सरकार पर हमला बोला, उन्होंने कहा कि मोधी सरकार राफेल सौदे में सयुक्त संसिदी समेती JPC की जार्च के लिए तयार नहीं है, इसका मतलब है कि दाल में कुछ काला है, कुछ तो गरत हुआ है, उन्होंने कहा, UPA सरकार ने सभी मध्यप्रदेश के साथ भेदभाव किया है, बाच बारोप लगाती रही कि UPA के वक्त मध्यप्रदेश के साथ के ने भेदभाव किया था, चुनावी महाल में फिर गरम हुई नरेंद मोधी के चाय विक्रिता होने की चर्चा RTI स हो चुका है खुलासा, रेलवे के पास ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं, वर्ष 2014 के लोकसभा चुनाव कि समय जब नरेंद मोधी ने खुद को एक चाय वाला बताया था, तब इसे हर चुनाव के समय यह चर्चा जोर पकड़ जाती है, अभी हो रहे रहे राज जी विधासभा चुनाव में यह चर्चा उचली है, हाली में पिम मोधी ने ट्वीट किया था कि कॉंग्रेस को अभी भी हरानी है, कि एक चाय वाला पिम कैसे बन गया, ऐसे विट टी आटी आई के जरिये सामने आई, इससे जुड़ी एक पुरानी जानकारी भी चर्चा में आई है, अगल चुशी मंत्राले के इस बयान के विपक्ष को कें सरकारे खिलाफ एक और मुद्दम मिल सकता है, मोधी की जाती वाले बयान पर सीपी जोशी की सफाई बोले बीजेपी ने किया गलत इस्तिमाल, बीजेपी के आपत्ती जाताने वाले के बाद कॉंग्रेस के वरिश नेता ए प्रभावित करने के लिए अजीर डाबोल का नाम आने के बाद कॉंग्रेस का मोधी सरकार पर हमला यहीं कहीं है बात, CBI एधिकारी M.K. सिनहा ने सोमवार को सुप्रीम फोट में आरोप लगाया कि राशी सुरक्षा सराकार अजीर ढोबल और केंडरी सतकार करता सायुक्त केवी चौदरी ने CBI के विशेश निदेशक राकेश अस्थाना किलाव जाच में हस्तशेप किया, अस्थाना पर रिश्वत्खोरी के आरोप है, इसके बाद कॉंग्रेस ने प्रिदर मंत्री मोदी पर हमला बोला है, कॉंग्रेस ने वक्तार अंदीब सुर्जेवाल ने सिनहा द्वारा रिपोर्ट के कोर्ट में समक्ष किया कि खुलासे पर आश्चर जाहिर किया है और कहा लोगतंत संकट में हैं और समविदान खत्रे में हैं, कॉंग्रेस ने ता दिगविजे सिंग ने कहा, 2019 में बीजेपी से पीम मोदी बनेंगे या राजनात सिंग, ऐसा क्यों कहा, ये इस समय जवरंत विशे बना है, दिगविजे सिंग ने कहा, सुष्मा पीम मोदी होती, त तो बीजेपी सरकार सफल होती, यानि उनका कहना था कि सुष्मा स्वराज, पीम होती, तो बीजेपी सरकार सफल होती, पूछा सवाल, बीजेपी से 2019 में पीम राजनात होंगे ये अमोदी, दिगविजे सिंग ने की सुष्मा स्वराज की तारीफ, नई दिली, बीजेपी क वरिष नेता और विदेश स्वश्मा स्वराज ने 2019 का लोगसभा चुनाव ना लड़ने की बात कही है इस मुद्देपक कॉंग्रेस की वरिष नेता कहा कि मद्देप्रदेश के पूर मुख मंत्री दिग विजय सिंग ने कहा कि उन्होंने ऐसा क्यों कहा है और साथ ही उन्होंने ये बात भी कही कि पी-म के जगां सुश्मा उनके जगां पी-म होती तो ये बात अच्छी होती भारती जंदा पार्टी के सांसद और फिल्म अभिनेत शत्रुगन सिना ने अपने बगातवी तेवर के लिए जाने जाते हैं पार्टी में रखकर पार्टी की ही अलोचना करने वाले शत्रुगन सिना से ही सीखे अपने भगवती तेवर को लेके शत्रुगन सिनहा ने एक बार फिर कहा अगर सच कहना बगावत है तो समझो मैं भागी हूँ दरसल शत्रुगन सिनहा बुद्वार को चित्रकूट जिले के रमायन मेला परिसर में अपना दल द्वाराय उजित किसान महा सम्मेलन में बोल रहे थे CBI विवाद पहली बार करोणों की घुसखोरी में नरिन मोधी सरकार के मंत्री काया नाम नोट बंदी और GST पर वा बोले थे कि 5 साल कारिकार पूरा होने के बाद ही मोधी सरकार के कामकाश के प्रदर्शन का आकलन होना चाहिए चौधरी का दावा है कि वा PM मोधी को 20 से अधिक वक्त जानते हैं साथी देशी सबसे बड़ी जाच एजेंसी केंद्री अनुवेशन ब्यूरो ने मंच अंद्रूनी घमसान में बीच पहली बार प्रदान मंत्री नरिन मोधी सरकार के एक मंत्री का नाया नाम सामनी आया है रिश्वत कोरी कान के तोर पर PM मोधी के करीबी माने जाने वाले केंद्री सरकार मंत्री हरी भाई पार्थी भाई चौधरी से जुड़े हैं CBI के DIG मनीश कुमार सिनहा ने इस मामले में शिकायत करता सना सतीज बाबुक्स के हवाले से आरोप लगाया कि चौधरी की इस मामले में मदद मुहया कराने के लिए करोन रुपे की रिश्वत दी गई है मोधी की जाती वाले बयान पर CP जोशी की सवाई बोले BJP ने किया गलत इस्तमाल BJP के अपत्ती जिताने वाले बाहत कॉंग्रेस के वरश नेता एवं पूर्व केंद्री मंत्री CP जोशी ने PM मोधी और उमाभार्थी के जाती पर दिये बयान पर सफाई दी है के है कि BJP कि उसके बयान को गलत अरी के से सिफ़ इस्तमाल किया ला कॉंग्रेसी भूले मर्यादत सिद्दू ने PM तो राज बबर ने अप उनकी माह पर दिआ अपत्ती जयनक बयान जिया सेद्दू ने पीम तो राजबबबर ने उनकी माँ पर दिया अपतिजनक बेयान वरिश कॉंग्रिस नेता राजबबबर ने भी गुरुवार को अपनी एक चुनावी सभा में पीम मोदी की माँ को लेकर विवादित बेयान दिया है पांच रादियों में चल रहे चुनाव में नेता इक दूसरे पर जम कर आरोप पत्यारोप लगा रहे हैं कई नेताओं ने इस दौरान विवादित बयान भी दिये हैं वरिश कॉंग्रिस नेता राजबवर ने भी बुद्वार को अपनी एक चुनावी सभा के दौरान पीम नरेन मोदी की माँ को लेकर विवादित बयान दिया है गांधी परिवार को घेड़ने के चक्कर पीम मोदी से हुई गलती सीतर राम केसरी को बताया दलित 36 गड़ के महासमुन के रैली संबोधित करते हुई पीम ने कहा कि दलित सीतर राम केसरी को कॉंग्रेस अध्यक्षपत का अपना कारिकाल पूरा नहीं करने दिया 36 गड़ मिक्चुनावी सवा के दौरान प्रदान मंत्री नरेंद मोदी ने गांधी परिवारों घेड़ने के चक्कर ने बड़ी गलती कर दी जी हाँ उन्होंने कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष इतर राम केसरी को तलित बता दिया मोदी के चालेंज पर चितंबरम का जवाब गिनाय पंद्रा नाम कहा याददाश कमजोर पांश राजियों में हो रहे विदान सबाचिनाव में भी प्रदान मंत्री नरेंद मोदी ये कॉंग्रेस की बीश्ती की नोगजोग छीड़ी हुई है प्रदान मंत्री मोदी के एक परिवार के इतर किसी अनिको पार्टी अद्धिश मनाने के चालेंज पर कॉंग्रेस की ओर से पीछ दमरम ने करारा प्रहार करते वे जवाब दिया है शुक्रवार को 36 गण के अंबिका पुरमे चुनावी जनसभा को संबोधित करते वे प्यम मोदी ने कहा था मैं तो हर रोज अपने चार सालों का हिसाब देता हूँ कॉंग्रेस वाले अभी भी आसू भाते हैं कि चायवाला देश के प्रदान मंत्री कैसे बन गया जब तक आप लोग तंत्र को नहीं समझोगे तो वो चायवाले को गाली देते रहोगे यह कह रहे हैं कि नैरों की वज़ा से चायवाला प्रदान मंत्री बना तो एक बार पांस साल के लिए अपने परिवार के बिना किसी को पार्टी का देख्श मिना कर दिखा दो वाइरल आडियो में दावा मोदी जी को कोई सुनने नहीं आ रहा दारू साड़ी पैसा बाटना होगा मध्य प्रदेश विदान सभा चुनाव में जीत की जद्द जहत के बीच आडियो वीडियो का दौर भी जारी है कभी शिवरास्त तो कभी कमलनात और कभी कारिकरता या प्रत्याशी चुनावी समर में हर किसी के ओडियो वीडियो सामने आ रहे है अब एक ओडियो और सामने आया जिसमें भारती जंद पार्टी खेमे में तहलका मचा दिया कांग्रिस में चुनाव आयोग को शिकायत करते हुए ये ओडियो सौपा है जन सर्था इस ओडियो की सत्यता की पुष्टी नहीं करता है लेकिन आयोग को सौपे गए इस ओडियो में चुकाने वारा सम्माद सामने आया है शिकारत में किये गए दावे के मुताबिक या ओडियो मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान के बेहत करीबी माने जाने वाले विदिशा से भाश्पा प्रत्याशी मुकेश टंडन और प्रदेश भाश्पा देख्षराकेश सिंग के बीच हुई बातचीत का है